हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सभी का आज की लाइव क्लास के अंदर। और आज की लाइव क्लास के अंदर हम करने वाले हैं पॉलिटिकल साइंस का अध्याय नंबर वन, राष्ट्रीय निर्माण की चुनौतियाँ। इसके important M C Q question करेंगे, जैसे कि हमारी जो है रोज़ाना क्लास होती है रात्रि आठ बजे, ठीक है। और उसके अंदर हम क्या करते हैं, important जो है MCQ क्वेश्चन करते हैं। तो आज हमारा अध्याय नंबर वन है, जो हमारी बुक नंबर दो है, उसका हमारा चैप्टर है राष्ट्र निर्माण की चुनौतियाँ। तो आप सभी को जो है इसके आंसर आपको लाइव चैट के अंदर देने हैं। वैसे आपको मैं आंसर उसका बताऊंगा, लेकिन पहले आपको जो है उसका आंसर देना होगा। देखिए हमारा पहला प्रश्न है, आज़ादी के समय जो है किन दो बातों पर जो है सबकी सहमति थी। मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्न है ये, ठीक है, ये आपको अच्छी तरीके से याद रख लेना है। तो इसका आपको बताना है लोकतांत्रिकरण सरकार के द्वारा शासन सबसे भले के लिए जो है काम, और ए और बी यानी कि लोकतांत्रिकरण सरकार के द्वारा शासन या सबके जो है भले के लिए जो है काम, ये दोनों या इनमें से कोई नहीं। तो आपको इसका आंसर देना है, इसका क्या आंसर होगा सही वो आपको बताना है लाइव चैट के अंदर। तो इसका सी आंसर होगा, यानी कि लोकतांत्रिकरण सरकार, लोकतांत्रिक जो है सरकार और इनके जो है द्वारा शासन और सबके भले के लिए जो है काम। आगे देखिए प्रश्न नंबर हमारा दो है, नेहरू नेहरू जी ने जो है चौदह और पंद्रह अगस्त जो है उन्नीस सौ सैंतालीस की मध्य रात्रि को जो है प्रसिद्ध भाषण दिया, वह किस नाम से जो है जाना जाता है, तो ये आपको बताना है। आज़ादी की घोषणा, भाग्य वधु जो है से जो है चीर प्रतिशत भेंट और ट्रिस्ट विद जो है डेस्टिनी और बी और सी दोनों, ठीक है, ये आपको बताना है। तो इनमें से आपको राइट आंसर बताना है, तो दूसरे का आंसर डी हो जाएगा, यानी कि डी और सी दोनों। आगे देखिए प्रश्न नंबर हमारा दो है, ये ज़्यादा इतना इंपॉर्टेंट नहीं है, लेकिन फिर भी मैंने जो है इसको ऐड कर लिया। प्रश्न नंबर हमारा तीन है, संविधान में जो है रिक्त स्थान के अंतर्गत जो है लोक कल्याण के जो उन लक्ष्यों को भी स्पष्ट कर दिया कर दिया था जिन्हें राजनीति को जरूर पूरा करना चाहिए। मौलिक अधिकार, एकल नागरिक, संघवाद, राज्य की नीति, निर्देश सिद्धांत। तो इनमें से आपको राइट आंसर बताना है। तो प्रश्न नंबर तीन का राइट आंसर अपना डी हो जाएगा, डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। सभी विद्यार्थी जो है आंसर जरूर दें लाइव चैट के अंदर, डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। प्रश्न नंबर हमारा चार है, आज़ाद भारत के समक्ष मुख्य जो है तीन चुनौतियां कौन सी थी। वेरी वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्न है हमारा। तो एकता बनाए रखना, लोकतंत्र कायम करना, समूचे समाज का विकास, उपरोक्त सभी। इनमें से आपको राइट आंसर बताना है। तो प्रश्न नंबर चार का राइट आंसर हमारा डी हो जाएगा, यानी कि उपरोक्त सभी, एकता बनाए रखना एक नंबर और लोक लोकतंत्र कायम रखना दो हो गया, और समूचे समाज का विकास, ठीक है, ये तीनों हो जाएंगे। आगे देखिए प्रश्न नंबर हमारा पाँच है, फैज़ अहमद फैज़ कौन थे? तो ये आपको बताना है, कवि थे, नेता थे या संगीतकार थे या एक चिकित्सक थे, ठीक है, ये आपको बताना है। तो प्रश्न नंबर जो है पाँच का राइट आंसर हमारा ए हो जाएगा। ये फैज़ अहमद जो फैज़ थे वो कवि थे, ठीक है। आगे देखिए प्रश्न नंबर हमारा छः है, नक्शे फरियादी दस्त ए सबा जिंदा नाम जो है किसके द्वारा जो है लिखी गई थी? ये जो कविता है वो किसके द्वारा लिखी गई थी? अमृता प्रीतम, फैज़ अहमद फैज़, मोहम्मद अली जिन्ना, इनमें से कोई नहीं। तो इनमें से आपको बताना है राइट आंसर इसका। तो प्रश्न नंबर हमारा जो है छः का राइट आंसर हो जाएगा बी, बी हमारा राइट आंसर हो जाएगा, फैज़ अहमद फैज़, ठीक है, इसके द्वारा जो है लिखी गई थी ये कविता। प्रश्न नंबर हमारा सात है, दो राष्ट्रीय सिद्धांत किसके द्वारा जो है दिया गया था? मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्न है, मुस्लिम लीग, कांग्रेस, भारतीय जनसंघ या अंग्रेजों द्वारा। इनमें से आपको राइट आंसर बताना है। लाइव चैट के अंदर जो है इसका राइट आंसर आपको देना है। तो सातवें का राइट आंसर क्या होगा भाई? सातवें का राइट आंसर हो जाएगा मुस्लिम लीग, ठीक है। ये लीग ये, ये मत सोचना कि ये लोग है, मुस्लिम लोग नहीं है, ये मुस्लिम लीग है। आगे देखिए प्रश्न नंबर हमारा आठ है, इसके अंदर कोई भी कोई मिस्टेक वगैरह नहीं हुई है, कहीं आपको ये लगे कि सर से जो है मिस्टेक हो चुकी है। प्रश्न नंबर हमारा आठ है, कौन सा साल जो है अभूतपूर्व हिंसा और विस्थापन की त्रासदी किसका सा, का जो है साल था? त्रासदी का जो है साल था। आठवें का राइट आंसर बताना है, उन्नीस सौ सैंतालीस, उन्नीस सौ अड़तालीस, उन्नीस सौ उनचास, उन्नीस सौ पचास, इनमें से बताना है। तो आठवें का राइट आंसर हमारा हो जाएगा ए हो जाएगा, ठीक है, यानी कि उन्नीस सौ सैंतालीस। आगे देखिए प्रश्न नंबर हमारा नौवां है, द्विराष्ट्रीय सिद्धांत का जो है विरोध किसके द्वारा किया गया था? कांग्रेस द्वारा, मुस्लिम लीग द्वारा, आम जनता के द्वारा या उपरोक्त सभी। तो नौवें का राइट आंसर बताना है। लाइव चैट के अंदर जो है इसका राइट आंसर आपको देना है। ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। द्विराष्ट्रीय सिद्धांत का जो विरोध किया गया था वो कांग्रेस द्वारा किया गया था। प्रश्न नंबर हमारा जो नौ है, अमृता प्रीतम किस भाषा की जो है प्रमुख कवयित्री थी? वेरी वेरी मोस्ट important प्रश्न है ये, आपको अच्छे से इसको समझ लेने हैं। आगे देखिए दसवें का हमें राइट आंसर बताना है, तो इनमें से आपको राइट आंसर बताना है। स्क्रीन पर आपको शो हो रहा, तो इनमें से राइट आंसर कौन सा होगा भाई? दसवें का आपका हो जाएगा डी हो जाएगा, पंजाबी, ठीक है। ये जो है अमृता प्रीतम जो है पंजाबी भाषा की जो है प्रमुख कवयित्री थी। आगे देखिए ग्यारह नंबर हमारा प्रश्न है, मुस्लिम लीग का गठन कब हुआ था? वेरी वेरी मोस्ट important प्रश्न अपना है। तो ग्यारहवें का राइट आंसर बताना है, 1905, 1906 या 1907 या 1908। तो इसका राइट आंसर बी हो जाएगा 1906। 1906 के अंदर जो है मुस्लिम लीग गठबंधन का जो है किया गया था, मुस्लिम लीग का गठन गठन जो है हुआ था। आगे देखिए प्रश्न नंबर हमारा बारह है, निम्न में से किसे जो है समीत सीमांत गांधी के नाम से जो है जाना जाता है? वेरी वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्न है। बारहवें का राइट आंसर हमें बताना है, मोहन महात्मा गांधी, खान अब्दुल गफ्फार खान या पंडित जवाहरलाल नेहरू, इनमें से बताना है। तो बारहवें का राइट आंसर हमारा सी हो जाएगा।
ठीक है, आगे देखिए प्रश्न नंबर हमारा तेरह है, भारत का विभाजन किस आधार पर जो है हुआ था? तो ये हमें बताना है, भारत का विभाजन किस आधार पर हुआ था, जाति, धर्म, रंग, रूप या भाषा। तो तेरहवें का राइट आंसर बी हो जाएगा, धर्म के जो है हिसाब के धर्म के जो है आधार पर जो है विभाजन हुआ था भारत का, हिंदू और मुस्लिम के बीच में। ठीक है, धर्म के हिसाब से हुआ था। आगे देखिए चौदह नंबर हमारा प्रश्न है, उन्नीस सौ इक्यावन के जो है वक्त भारत की कुल आबादी में कितने फीसदी जो है मुस्लिम थे? ग्यारह, बारह, उन्नीस या इक्कीस। तो चौदहवें का राइट आंसर हमारा बी हो जाएगा, बारह। ठीक है, आगे देखिए प्रश्न नंबर हमारा पंद्रह है, किन शहरों में जो है सांप्रदायिक हिंसा अधिक हुई थी? ये हमें बताना है। लाहौर के अंदर अमृतसर, पंजाब, पंजाब, बंगाल, कश्मीर, उत्तर प्रदेश, अमृतसर, सूरत, लाहौर, कोलकाता, अमृतसर, इनमें से हमें बताना है किसके अंदर जो है शहरों के अंदर जो सांप्रदायिक हिंसा अधिक हुई थी। तो पंद्रहवें का राइट आंसर हमारा डी हो जाएगा, लाहौर, कोलकाता, अमृतसर, ये आपको याद रखना है। आगे देखिए, रेगिस्तान के नवाब संविधान सभा में जो है शामिल होना चाहते थे, तो ये हमें बताना है। सोलहवें का बताना है, यानी कि भोपाल, मणिपुर, हैदराबाद, त्रावणकोर, इनमें से हमें बताना है। ठीक है, तो ये हमें बताना है सोलहवें का क्या होगा भाई, ये हो जाएगा भोपाल। भोपाल के जो है नवाब जो है संविधान सभा में शामिल नहीं होना चाहते थे। ठीक है, क्षमा चाहूँगा ये यहाँ पे है, शामिल नहीं होना चाहते थे। आगे देखिए सत्रह नंबर प्रश्न है, महात्मा गांधी की हत्या कब और किसने की थी? वेरी वेरी मोस्ट important प्रश्न है। ठीक है, तो कब की थी और किसने की थी, दोनों प्रश्न हमारे बीच में है। ठीक है, एक तो हमें बताना है समय कब की गई थी, और सत्रह जो नंबर हमारा प्रश्न है इनमें से राइट आंसर बताना है। तीस दिसंबर उन्नीस सौ अड़तालीस नाथूराम गोडसे, और तीस जनवरी उन्नीस सौ अड़तालीस या तीस अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस। तो इसमें आपका बी आंसर हो जाएगा, तीस जनवरी उन्नीस सौ अड़तालीस को जो है महात्मा गांधी की जी की जो है हत्या कर दी गई थी। किसके द्वारा की गई थी? नाथूराम गोडसे। आगे देखिए प्रश्न नंबर हमारा अठारह है, रेगिस्तान और रेगिस्तान का बंटवारा विभाजन की जो है सबसे बड़ी त्रासदी शामिल हुई। ठीक है, शामिल हुआ, साबित हुआ। ठीक है, साबित हुआ ये है रेगिस्तान और रेगिस्तान का बंटवारा जो है विभाजन की सबसे बड़ी त्रासदी साबित हुई, ये हमें बताना है। तो अठारहवें का होगा सी हो जाएगा आपका पंजाब बंगाल। ठीक है, यानी कि यहाँ पे आएगा आपके पंजाब आ जाएगा, ठीक है, और यहाँ पे आ जाएगा बंगाल। प्रश्न नंबर हमारा उन्नीसवां है, रजाकार जो है कौन थे? राजा के मंत्री थे या कौन थे, हमें ये बताना है। तो उन्नीसवां का बताना है, बी आंसर हो जाएगा निज़ाम के अर्धसैनिक बल। आगे देखिए बीस नंबर हमारा प्रश्न है, विभाजन के कारण लगभग रिक्तिस्थान लोगों को जो है अपना घर बाहर छोड़कर सीमा पार कर जो है जाना पड़ा था। तो बीस में का बताना है, बीस में का हमारा बी हो जाएगा। आगे देखिए सबसे पहले रिक्तिस्थान के राजा ने जो है अपने राज्य को जो है आज़ाद रखने की घोषणा की थी। हैदराबाद, कश्मीर, जूनागढ़, त्रावणकोर, इनमें से हमें बताना है। तो भाई देखिए इक्कीस में का डी हो जाएगा। आगे देखिए, रजवाड़ों का भारतीय संघ में जो है विलय रिक्तिस्थान सहमति पत्र पर जो है हस्ताक्षर के द्वारा हुआ था, तो ये हमें बताना है। तो बाईस में का सी हो जाएगा। भाषा के आधार पर जो है राज्यों के पुनर्गठन का वायदा कांग्रेस के जो है किस अधिवेशन में जो है किया गया था, तो ये हमें बताना है। बताइए आप, तेईस में का आंसर हो जाएगा डी, नागपुर अधिवेशन। आगे देखिए, भारत में रजवाड़ों की संख्या कितनी थी? वेरी वेरी मोस्ट important प्रश्न है। ये आया था अपने पिछले वार पिछले साल आया था, अपने अर्धवार्षिक के अंदर आया था, हनुमानगढ़ जो है जिले के अंदर जहाँ पे जिस एरिया के अंदर पेपर हुआ था तब आया था। ये वेरी वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट जो है पेपर है, यानी कि प्रश्न है, ये पेपर के अंदर आया था। आ, तो ये चौबीस में का जो है राइट आंसर हो जाएगा अपना ए हो जाएगा, पाँच सौ पैंसठ जो है रजवाड़ों की संख्या थी। आगे देखिए, महाराजा बोधचंद सिंह का जो है संबंध निम्न में से किस रियासत से था? पच्चीस में का बताना है, तो पच्चीस में का डी हो जाएगा, Junagadh. Very very most important है। आगे देखिए, भारत का पहला भाग है जहाँ सार्वभौम वयस्क मताधिकार के जो सिद्धांत को जो अपनाकर उन्नीस सौ अड़तालीस में चुनाव कराया गया था, तो वो बताना है कौन सा है। तो छब्बीस में का बताना है केरल, कर्नाटक, मणिपुर, बिहार। तो छब्बीस में का आपका राइट आंसर सी हो जाएगा भाई। मणिपुर के अंदर जो है, मणिपुर भारत का पहला भाग है जहाँ पर जो है सार्वभौम वयस्क मताधिकार के जो है सिद्धांत को अपनाकर उन्नीस सौ अड़तालीस में जो है चुनाव कराया गया था। आगे देखिए, सताईस नंबर प्रश्न है, प्रांत के तेलुगु भाषी भाषी इलाके को जो है अलग करके एक नया राज्य आंध्र प्रदेश बनाने की मांग की गई थी। कर्नाटक, तमिलनाडु, मद्रास, इनमें से कोई नहीं। तो सताईस में का हमें बताना है, सताईस में का सी आंसर हो जाएगा मद्रास। अट्ठाईस नंबर प्रश्न है, रेगिस्तान के शासक को निज़ाम कहा जाता था, तो ये हमें बताना है। हैदराबाद के, कश्मीर, जूनागढ़, कर्नाटक के। तो हमें बताना है अट्ठाईस में का, अट्ठाईस में का राइट आंसर ए हो जाएगा, यानी कि हैदराबाद के शासक जो है को निज़ाम कहा जाता था। आगे देखिए, उनतीस नंबर प्रश्न है, प्रधानमंत्री ने जो है कब आंध्र प्रदेश नाम से जो है अलग राज्य बनाने की जो है घोषणा की थी? उन्नीस सौ उनतालीस, उन्नीस सौ उनचास, उन्नीस सौ पचास, उन्नीस सौ बावन। इनमें से बताना है। तो उनतीस में का राइट आंसर डी हो जाएगा, यानी कि उन्नीस सौ बावन के अंदर। प्रश्न नंबर हमारा तीस है, राज्य पुनर्गठन आयोग की स्थापना कब की गई थी? वेरी वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्न बना है। तीस में का बताना है, उन्नीस सौ बावन, उन्नीस सौ तिरपन, उन्नीस सौ छप्पन, उन्नीस सौ पचास। तो बताना है भाई तीस में का बी हो जाएगा।
बी इसका राइट आंसर हो जाएगा, यानी कि उन्नीस सौ तिरपन के अंदर। आगे देखिए, कांग्रेस का नागपुर अधिवेशन कब हुआ था? तो इकतीस में का बी हो जाएगा, 1920 के अंदर जो है कांग्रेस का नागपुर अधिवेशन हुआ था। आगे देखिए, राज्य पुनर्गठन अधिनियम कब पास हुआ था? वेरी वेरी मोस्ट important है, 1950 के अंदर, उन्नीस सौ बावन के अंदर, उन्नीस सौ तिरपन के अंदर, उन्नीस सौ छप्पन के अंदर। अब मैं जो बोल रहा हूँ वेरी वेरी मोस्ट important प्रश्न है, तो उनको चाहे आप अपनी नोटबुक के अंदर लिख भी सकते हो ताकि वो आप उसको जो है दोबारा रिपीट कर सको बाद में, फिर एक उस एक बार उसकी रिवीजन कर लेना जब आपकी परीक्षा हो। तो बत्तीस में का डी हो जाएगा, उन्नीस सौ छप्पन। किस गांधीवादी नेता की मृत्यु भूख हड़ताल के दौरान हुई थी, ये हमें बताना है। तो तैंतीस में का बताना है, महात्मा गांधी, जयप्रकाश नारायण, तो ये हमें बताना है भाई इनमें से जो है जितने भी महात्मा गांधी, जयप्रकाश, तो इनमें से बताना है। तो वह देखिए तैंतीस में का जो है सी हो जाएगा, ठीक है। आगे देखिए प्रश्न नंबर हमारा चौंतीस में है, अरुणाचल प्रदेश और मिजोरम राज्य कब बने थे? उन्नीस सौ बहत्तर, उन्नीस सौ सतासी, उन्नीस सौ, इनमें से बताना है अरुणाचल प्रदेश जो है और मिजोरम राज्य कब बने थे। तो देखिए स्क्रीन पर आपको शो हो रहा जो आपको सन शो हो रहे हैं उनमें से बताना है, तो फटाफट से लाइव चैट के अंदर बता दीजिएगा। तो चौंतीस में का बी हो जाएगा उन्नीस सौ सतासी, ठीक है। आगे देखिए मेघालय राज्य कब बनाया गया था? वेरी वेरी मोस्ट है, तो चौन अपना पैंतीस में का हो जाएगा, एक हो जाएगा उन्नीस सौ बहत्तर। स्वतंत्र भारत के पहले गृह मंत्री कौन थे, ये हमें बताना है, तो ये आप सभी को ही पता होगा। छत्तीस में का क्या होगा भाई? डी, सरदार वल्लभ भाई पटेल जो है स्वतंत्र भारत के पहले गृह मंत्री थे। आगे देखिए महाराष्ट्र और गुजरात राज्य कब बनाया गए थे? हाँ, तो सैंतीस में का बी हो जाएगा उन्नीस सौ साठ। पंजाबी भाषाई इलाके को जो है कब पंजाब राज्य का दर्जा दिया गया था? तो अट्ठाईस में का, अड़तीस में का सी हो जाएगा उन्नीस सौ छप्पन, उन्नीस सौ छियासठ के अंदर। आगे देखिए झारखंड, छत्तीसगढ़ और, और उत्तराखंड राज्य कब बने थे? उनचालीस में का प्रश्न का आंसर बताना है, उन्नीस सौ पचास, उन्नीस सौ साठ, उन्नीस सौ सत्तर या दो हज़ार के अंदर। झारखंड, छत्तीसगढ़ और उत्तराखंड राज्य कब बने थे, ये आपको कमेंट के अंदर बताना है कि झारखंड, छत्तीसगढ़ और उत्तराखंड राज्य कब बने थे। तो आप सभी को बताना है कमेंट के अंदर इसका आंसर। सभी विद्यार्थी जो अभी लाइव में जुड़े हुए हैं आप सभी को बताना है कि झारखंड, छत्तीसगढ़ और उत्तराखंड राज्य कब बने थे। उनमें से हमें सन बताना है 1950 के अंदर, 1960 के अंदर, 1970 के अंदर या 2000 के अंदर। तो सभी विद्यार्थी कमेंट के अंदर जरूर बताएंगे, वीडियो के अंदर, लाइव चैट के अंदर ये नहीं बताना आपको, आपको बताना है कमेंट के अंदर, ठीक है। आप सभी का रिप्लाई मिलेगा, जिसका भी सही होगा आंसर उसको बता दिया जाएगा, ठीक है। तो आप सभी को आंसर इसका बताना है। तो मिलेंगे नेक्स्ट क्लास के अंदर। और जो भी विद्यार्थी चैनल पे पहली बार आया है और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा जो है शेयर करें अपने दोस्तों दोस्तों के साथ और रोज़ाना जो है क्लास अटेंड करें। तो मिलेंगे नेक्स्ट क्लास के साथ। जय हिंद, वंदे मातरम।